देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI ने नए संसद भवन का उद्घाटन कर दिया। अपोजिशन के तमाम नेता वहां पर नहीं पहुंचे क्योंकि लगभग 20 राजनीतिक दलों ने पहले ही कह दिया था वे लोग नई संसद के उद्घाटन में नहीं जाएंगे। देखा था आपने किस तरीके से मायावती, अखिलेश यादव, एनसीपी के चीफ हैं, कांग्रेस पार्टी, तमाम पार्टी ऐसी हैं जिन लोगों ने साफ कहा था वे लोग नहीं जाएंगे। हालांकि मायावती का बयान कुछ अलग था कि वे अपने निजी कार्यों में व्यस्त हैं, इसीलिए वे वहां पर नहीं पहुंच पा रही हैं। और बड़ी खबर यही है कि आज नए संसद भवन का उद्घाटन भी हुआ है और आज ही प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI ने सावरकर को श्रद्धांजलि भी दे दी है। अब आप देखिए, मैं आपको एबीपी न्यूज़ की खबर दिखा रहा हूं। प्रधानमंत्री MODI ने सेंट्रल हॉल में, हॉल में वीर सावरकर को श्रद्धांजलि दी। प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI ने नई, नई लोकसभा का उद्घाटन करने के बाद लोकसभा स्पीकर और अन्य मंत्रियों ने सेंट्रल हॉल में जाकर वीर सावरकर को श्रद्धांजलि देने का काम किया है। नरेंद्र MODI जो देश के प्रधानमंत्री हैं, मैं उनका ट्वीट आपको दिखा रहा हूं। आज का दिन हम सभी देशवासियों के लिए अविस्मरणीय है। संसद का नया भवन हम सभी को गर्व और उम्मीदों से भर देने वाला है। मुझे पूर्ण विश्वास है कि यह दिव्य भव्य इमारत जन जन के सशक्तिकरण के साथ ही राष्ट्र की समृद्धि और सामर्थ्य को नई गति और शक्ति प्रदान करेगी। अब वहीं देखिए किस तरीके से साक्षी जोशी का ट्वीट आया है कि जो बाइकॉट गैंग खुश हो रहा है ना उनसे और ना शाहरुख के फैंस से जो नाराज़ हो रहे हैं, उन्होंने एक बार भी I am Shahrukh का ट्वीट किया, वीडियो सुना है। चूँकि सुना होगा तो जानते हैं शाहरुख ने मौके का सदुपयोग करते हुए संसद की सही परिभाषा MODI को समझाई है अपनी आवाज़ में हर जात धर्म के आधार पर। चंद्रशेखर आज़ाद भीम आर्मी के चीफ हैं, ये पीछे कहाँ रहने वाले हैं, इन्होंने भी ट्वीट कर दिया है और ट्वीट करते हुए सरकार से सवाल पूछे हैं। आज नई संसद के उद्घाटन के दिन ही यौन शोषण के खिलाफ न्याय की लड़ाई लड़ रही भारत की बेटियों के लिए आवाज़ उठा रहे भीम आर्मी व आज़ाद समाज पार्टी और किसान संगठनों के नेताओं की गिरफ्तारी करा के प्रधानमंत्री जी देश को तानाशाही का संदेश देना चाहते हैं। प्रधानमंत्री जी कान खोलकर सुन लीजिए, चाहे जितनी गिरफ्तारियां करा लीजिए, बेटियों को न्याय मिलने तक यह संघर्ष जारी रहेगा। और देखिए किस तरीके से कुछ लोगों को यहाँ पर डिटेन किया गया है, सोफा है और किस तरीके से सोफे पर कुछ लोग बैठे हुए हैं और पुलिस के तमाम अधिकारी और कर्मचारी है। और इसके अलावा देखिए कि जो है कि प्रशांत कन्नौजिया ने भी ट्वीट किया है। इन्होंने लिखा, भारत की संसद का उद्घाटन है या कैलासा का, जिस सदन में अंधविश्वास के खिलाफ एवं साइंटिफिक टेम्परामेंट की बात होनी चाहिए, उसकी शुरुआत उनसे होने वाली है जो विज्ञान में नहीं मानते। दूसरों के बच्चों की विफलता के लिए ग्रहों नक्षत्रों को दोषी और अपने बच्चों की विफलता के लिए आरक्षण को दोषी जो है कि बताया जा रहा है। और इसके अलावा तमाम लोग हैं जो अलग-अलग अपनी अपनी राय रख रहे हैं। वहीं संदीप सिंह देखिए लिखते हैं, कांग्रेस पार्टी से जुड़े हुए हैं, लिखते हैं देश की संसद का उद्घाटन बाबा और संतों द्वारा पूजा पाठ करके करवाने देश की संसद का अपमान है। प्रधानमंत्री MODI ने देश को आज आधिकारिक रूप से एक धर्म विशेष से जोड़ दिया है। देश की धर्मनिरपेक्षता के लिए आज का दिन काला दिन है। आज के दिन को काला दिन बताया जा रहा है। और देखिए चंद्रशेखर आज़ाद का दूसरा ट्वीट आया है, लिखा है संसद विपक्ष का पटल होता है। भारत रत्न बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने कहा था आज नई संसद भवन का उद्घाटन है। इसी संसद का एक अंग राष्ट्रपति हुआ जिसका एक पटल है कि विपक्ष और उपराष्ट्रपति इसमें शामिल नहीं है। ये लोकतांत्रिक व्यवस्था की कैसी परंपरा है जिसमें अपोजिशन ही शामिल नहीं है। तमाम लोग अपनी अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं और दूसरी तरफ वहीं जो महिला पहलवान हैं उन लोगों द्वारा DELHI में आंदोलन किया जा रहा है। महिला पहलवानों ने ऐलान किया था वे लोग नई संसद भवन तक जाएंगे, कुछ करेंगे, लेकिन DELHIPOLICE उन्हें जाने नहीं दे रही है और तमाम लोगों को DELHIPOLICE ने कल रात को ही डिटेन कर लिया था और कई लोगों को डिटेन करने की कोशिश लगातार पुलिस के द्वारा की जा रही है। फिलहाल नई संसद भवन का उद्घाटन हो गया है, लेकिन अपोजिशन की लगभग 20 पार्टियों ने बहिष्कार कर दिया था, वे सभी पार्टियां नहीं पहुंची और अपोजिशन कह रहा है कि देखिए नरेंद्र MODI ने अकेले ही नई संसद भवन का उद्घाटन कर लिया, जो कि बेहद ही गलत है, दुर्भाग्यपूर्ण है, क्योंकि सदन संसद जो है उसमें पक्ष और विपक्ष दोनों नेता होते हैं, दोनों पक्ष के नेता होते हैं। पक्ष हम उसे कहते हैं जो जिसकी सत्ता होती है और हम अपोजिशन उसे कहते हैं जो सत्ता से बाहर होती जो पार्टियां, हम उसे अपोजिशन कहते हैं। और अपोजिशन का काम होता है लगातार सरकार से सवाल पूछना। लेकिन नरेंद्र MODI ने फिलहाल नए संसद भवन का उद्घाटन कर दिया है और उद्घाटन करने के ठीक बाद उन्होंने मन की बात भी आज की। प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI ने आज मन की बात की और जो उनका संस्करण था एक सौ संस्करण था और तमाम लोग अब उस पर भी लगातार सवाल खड़े कर रहे हैं और नरेंद्र MODI से सवाल पूछने का काम कर रहे हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप लोग पूरी खबर को लेकर के, पूरी वीडियो को लेकर क्या सोचते हैं, अपनी राय आप लोग हमें ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।